सच श्रीकाल दोस्तों, आज मैं आपके लिए सर्दी, खासी, जुखाम, गले में दर्थ की एक बहुत ही अच्छी सलीशन लाई हूँ घर में ही आज हमें कैसी गोली बना कर तयार करेंगे, जिससे बच्चे बड़े सभी बड़े शौक से खा भी लेंगे और बाहर से दवाई लाने की जरूरत भी नहीं होगी, तो फिर देना करते हुए चलिए से बनाना शुरू करते हैं तो मैंने यहाँ पर एक सैंड रख लिया है, और उस पर हमने रखा है अदरक, यह करीब 100 ग्राम की करीब अदरक का टुकड़ा है, बड़ा वाला टुकड़ा है इसके हम छिलके नहीं निकालेंगे, और लो फ्लेम पर अलटते पलटते हुए दोनों साइट से बढ़िया से भून लेंगे, इसे भूनने में आपको 15-20 मिन लग सकते हैं, बड़ आप हाय फ्लेम पर मत भूनियेगा, लो फ्लेम पर ही अच्छी तरह से भून लीजेगा उसके बाद हम इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे, और किसी भी बरतर में पानी में डाल कर इसकी जो उपर वाली स्किन है उसे हम उतार देंगे, तो आप देख सकते हैं, अच्छी तरह से हम इसकी स्किन को रिमूव कर रहे हैं, आप यहाँ पर थोड़ा सा पटेटो पीलर की ह तो हमारी भूनी वी स्किन है, हम इसे बाहर निकाल दें, अब यहाँ पर मैंने इसे अच्छी तरह से साफ कर लिया, तो मैंने यहाँ पर एक मिकसर जाल ले लिया है, और उसमें उस अदरक के छोटे-छोटे टुकडे करके हम इसमें आड कर देंगे, ध्यान रखें अदरक क कि छोटे वाले जार में ही पीसिएगा, उससे क्या होगा, बिल्कुल फाइन यह पिसकर तयार होगा, वरनो अदरक की कॉंटिटी कम है, तो बड़े वाले जार में यह प्रॉपली नहीं पिस पाता है उतना अच्छी तरह से, तो अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, कितना अच्छी तरह से हमने इसे पीस कर रेडी कर लिया है, अब चलिए इसे बनाना शुरू कर लेते हैं, तो मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में आधा छोटा चमच देसी घी ले लिया है, घी जैसे ही हलका सा मेल्ट हो जाएगा, तो हमने जो अदरक पीस कर तयार की है, वो सारी अदरक इस स्टेज पर हम इसमें आड कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर 5-7 मुझेंगे, दोस्तों जब भी सर्दी, खासी, जुकाम या गले में दर्द होता है तो ऐसे में अदरक जो काम करती है वो काम कोई भी नहीं कर सकता है, बट अदरक को ऐसे ही चबाना बहुत डिफ तो यहां पर मैंने 5-7 मुझे तक इसे भून लिया, आप देखी कितना अच्छी तरह से भूना जा चुका है, एक और चीज जब आप इसे भूनेंगे नो तो आपको बहुत अच्छी धीमी धीमे अदरक की खुश्बू आने लगेगी, उसके बाद इसमें एड करेंगे मैंने यहां पर 100 ग्राम अदरक ली थी, उसके कमपेर में हमने 200 ग्राम गुड लिया है और मैंने गुड को कदूकस नहीं किया हल्का-हल्का चोटे-चोटे टुकडों में काट लिया है, ऐसा मैंने क्यूं किया है मैं आगे आपको बताउंगी, इसके साथ ही हम इसमें अधर करेंगे, आधा चोटा चमच काला नमक आदा चोटा चमच पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर और एक चौता ही हल्दी पाउडर ये तीन सुकह बेसिक मसालेस में जाएंगा जाएंगे काली मिर्च हमारे गले के खराश के लिए बहुत ही ज़्यादा काम आती है कटकिया गुड लिया उसे किया हुआ धीरे धीरे गुड पिगलेगा और बहुत अच्छा सा इसमें जो है अच्छी तरह से रज जाएगा अद्रक के साथ तो साथ से आश्मित लगे इसको अच्छी तरह से मिल्ट होने में अब मैंने गैस का फ्रिम पूरी तरह से बंद कर दि आप इसके चोटे-चोटे से इस तरह से बॉल बनाकर हम रेडी कर लिते हैं इतने मिक्स्चर में मैंने 15-20 बॉल्ड बनाकर रेडी कर लिए अब मैंने यहाँ पर चीनी को मिक्सर जार में पीस लिया था और उसका पाउडर बना लिया उसमें इन बॉल्स को कोट करेंगे और हमारी ये सर्दी खांसी वाली स्पेशल गोली बनकर तयार है आपको जब भी लगे कि आपको गले में दर्द हो रहा है या फिर खराश हो गई है, खांसी हो गई है तो आप इस एक गोली का यूज़ कर सकती है साथ ही दोस्तों बच्चे बड़े कोई भी इसे स्थमाल कर सकते है इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है आप इसे किसी भी एर टाइट कंटेनर में बंद करकर एक महीने तक इसका यूज़ करेंगे तब भी ये खराब नहीं होगा तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ कीजिएगा और मुझे भी कमेंट्स में लिखकर बताइगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी